जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार MATHS GURU MANISH में। दोस्तों मैं हूं एमके एक्सपर्ट और आज आप लोग का क्लास नहीं हो पाएगा, कुछ रीजन है जिसकी वजह से आज जो ये शाम में सात बजे आप लोग का क्लास होता है ये नहीं हो पाएगा। क्लास क्यों नहीं होगा ये भी आपको हम जानकारी दे ही देते हैं कि आपको पता है कि आज से दो दिन पहले जो है डिजिटल पैनल के लिए हम पटना गए हुए थे, ठीक है। तो इस दरमियान थोड़ा सा मतलब वहाँ जो है अलग-अलग जगहों का थोड़ा सा पानी वगैरह पीने की वजह से, ठीक है, मतलब जैसे मान लीजिए कि गए किसी ऑफिस में गए तो वहाँ पर पानी पी लिए, वहाँ पर पानी के लिए कहा गया पी लिए, फिर बाहर निकले फिर पानी खरीद के पी लिए, मतलब स्टेशन पर गए तो फिर वहाँ खरीद लिए, वहाँ पी लिए। तो आ, मतलब सभी अलग-अलग जगह का पानी पीने की वजह से ना थोड़ा सा समस्या लग रहा है हमें, ठीक है। इस वजह से आप लोग का जो है आज क्लास नहीं हो पाएगा, फिर कल से हम आपको कंटिन्यू क्लास देंगे। मैटर ये है, समझने का प्रयास कीजिएगा थोड़ा सा। अभी जो है बहुत सारे लोगों का ये कमेंट आ रहा था कि सर एक ये जो मैटर चल रहा है यूट्यूब पर, जो आप सभी जानते हैं, वो मैटर किसी से परे नहीं है और कोई भी ऐसे लोग नहीं हैं जो इस मैटर को नहीं जानते होंगे, ठीक है। जो भी सोशल मीडिया को यूज़ करते हैं सभी इस मैटर को जानते हैं, भली भांति जानते हैं, ठीक है, और इतना जानते हैं कि लोगों ने उसे धंधा तक बना लिया है, ठीक है। मतलब जो भी अभी पत्रकार हैं, आप सीधा समझ लीजिए कि जो लोग वाकई में पत्रकार हैं, ठीक है, उन्हें सबसे ज़्यादा जो चीज़ दिखाना चाहिए, जैसे जो हमारे राज्य का जो मेन मुद्दा है, जैसे बेरोजगारी है, जो हॉस्पिटल है, जो क्या बोलता है उसको, अलग-अलग प्रकार की चीज़ें हैं, महंगाई है, बहुत सारी चीज़ें हैं, उस मुद्दे पर लोग बात कर रहे हैं कि हमारा देश डेवलप कैसे करेगा, हमारा राज्य डेवलप कैसे करेगा, ठीक है। इन मुद्दों पर लोग बात कर रहे हैं, जो बात करनी चाहिए, जो मेन मुद्दा होना चाहिए आपका, ठीक है, इस मुद्दों पर बात होनी चाहिए। तो जो हमारे राज्य के या देश के जो मुख्य पत्रकार हैं, ठीक है, वो लोग इस मुद्दे पर बात कर रहे हैं और इन चीज़ों को दिखाने का प्रयास कर रहे हैं। लेकिन यदि आप काउंट करके देखेंगे तो जितना पूरे देश में पत्रकार नहीं होगा, ठीक है, उससे कहीं ज़्यादा पत्रकार जो है हमारे सिर्फ बिहार में आपको देखने को मिलेगा, ठीक ना। हाँ, और पता नहीं वो लोग किस प्रकार का डिग्री लिए हैं, हमें नहीं मालूम है। अपने आप को स्वतंत्र पत्रकार कहते हैं, ठीक है, आप स्वतंत्र पत्रकार हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि आप पत्रकार हैं तो आपको सब कुछ की छूट है। आप जो चाहे वो कर सकते हैं, जो चाहे वो पूछ सकते हैं, जैसे चाहे वैसे पूछ सकते हैं, जहां चाहे वहां पूछ सकते हैं, नहीं पूछ सकते हैं।
सब लोगों की कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें होती है जिस मैटर पर आप नहीं पूछ सकते हैं या सवाल क्या पूछना है नहीं पूछना है। जब आप कोर्स करेंगे, जो मीडिया का कोर्स होता है, जब आप उसको करेंगे तो वहाँ पर बताया जाता है उन चीज़ों को कि आप कैसे किससे सवाल पूछ सकते हैं, क्या-क्या सवाल पूछना है, क्या आपकी मर्यादा है, किस मर्यादा में सवाल आपको पूछना चाहिए। आप पत्रकार हैं, इसका मतलब कुछ भी नहीं पूछ सकते हैं, ठीक है। तो ये जो आरती और छोटू का मैटर चल रहा है, ठीक है, ये मैटर आज से लगभग पाँच महीना पहले का मैटर है कि मतलब छोटू जो है गया था आरती के घर, वहाँ पर उसकी हत्या हो गई। मैटर ये अभी कोर्ट में चल रहा है, क्या सही है क्या गलत है, कौन दोषी है, किसको सज़ा होनी चाहिए किसको नहीं सज़ा होना चाहिए, ये ना ही हम डिसाइड कर सकते हैं, ना ही आप डिसाइड कर सकते हैं और ना ही वो डिसाइड कर सकते हैं जो इन चीज़ों को दिखा रहे हैं, ठीक है। ये मैटर सिर्फ और सिर्फ जो कोर्ट हमारा है, जो माननीय उच्च न्यायालय है, वही इसका सही फैसला कर सकते हैं और वही बता सकते हैं कि किसमें क्या दोष है। ये तो मैटर ठीक हो गया। अब अभी जो तत्काल वाला मैटर है, जो अभी रिसेंटली मैटर चल रहा है कि आज से दो दिन पहले जो है आरती शादी कर ली है मनु से। अब मनु कौन है? तो छोटू का बड़ा भाई, यानी छोटू का बड़ा भाई है मनु, उससे शादी कर ली है। अब फिर मीडिया के लोग जो हैं उन लोगों को एक नया मिल गया अब जुगाड़, क्या समझ रहे हैं ना, क्या जुगाड़ मिल गया। अब जाते हैं और वहां पर खड़ा होकर जो है मतलब माइक मुंह में हूर के, ठीक ना, कैसा लग रहा है शादी करके, आप शादी कैसे कर सकते हैं, आपको शादी नहीं करना चाहिए था, माने इतनी सारी बातें, इतनी सारी बातें जो है अलग-अलग तरीके से पूछ रहे हैं। अच्छा, शादी ने की है, कोई गुनाह तो नहीं कर दिया है, हैं? अभी जो है आरती शादी ने की है, उसमें भी वहां शादी की है जहां उसे रहना है, ठीक है, वहां शादी की है जहां उसे रहना है, ठीक ना, कोई बहुत बड़ा गुनाह नहीं कर दिया है। आपको क्या परेशानी है इससे? आप क्यों परेशान हो रहे हैं? आपको क्या प्रॉब्लम है इससे? क्या लग रहा है आपको? आपको कोई समस्या है इससे? हमें तो नहीं लग रहा कि आपको कोई समस्या होनी चाहिए। वो पूरे समाज के मर्जी से शादी की है, परिवार के मर्जी से शादी की है, अपनी मर्जी से शादी की है। आप कौन होते हैं पूछने वाले? आपको मिर्ची क्यों लग रहा है? आपको क्या समस्या हो रहा है? ठीक है, तो फिर आप कहेंगे कि हम उसको न्याय, आप न्याय दिला सकते हैं, आप उच्च न्यायालय हैं, आप उच्च न्यायालय हैं, आप उसके लिए लड़ रहे थे, नहीं लड़ रहे थे भाई, आप लड़ कहाँ रहे थे? आप अपना काम निकाल रहे थे, ठीक है, आप लड़ नहीं रहे थे। मीडिया का जो दायरा है उस दायरे में रहकर बहुत सारी चीज़ें हैं चलाने के लिए, भाई चलाइए ना। देश में इतनी सारी चीज़ें हैं, राज्य में इतनी सारी चीज़ें हो रही है, आपको क्या लग रहा है कि सिर्फ वही एक ऐसा मतलब प्रेमी जोड़ा है, ठीक है, जो पूरे बिहार में एक वही घटना हुई है?
वैसा घटना अब दूसरा तो नहीं हुआ होगा, है? हर रोज ऐसी घटना घटती है भाई, डेली ऐसी घटना घटती है, ठीक है। और जिस लेवल में आप लोग पत्रकारिता को लेके जा रहे हैं, जो ये चौथा स्तंभ कहा जाता था, पता नहीं कौन सा स्तंभ रह जाएगा अब, शायद समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। इसलिए हाँ, और इसमें सबसे ज़्यादा यदि दोषी देखा जाए तो हम आप हैं, मतलब हम आप जो देखते हैं, ठीक है, ये हम लोग दोषी हैं, इसमें हम लोग का दोष है। जैसे ही कुछ ऐसा मैटर है, क्या है chhotu arti समझ में नहीं आ रहा है, वो उसको अपनी ज़िंदगी जीने दीजिए भाई, उसको हक है अपनी ज़िंदगी जीने का, आपको अधिकार नहीं है उसकी, उसको ऐसे परेशान करने का, ठीक है। आप लोग को ये अधिकार नहीं कि आप उसे परेशान करें। और ऐसे ऐसे बेवकूफ़ वाला सवाल पूछे जाकर, यदि यही चीज़ आपके घर में होता ना तो आप भी वही करते जो आज वो की है, ठीक है ना। जो लोग भी ऐसे जाकर पूछ रहे हैं, यदि आपके घर में ऐसा होता, ठीक है, तो जो वो आज की है वह आप भी करते, ठीक है। और यदि उस समय आपके साथ ऐसा होता तो समझ लीजिए कि क्या है। इन चीज़ों को अरे भाई समझा कीजिए कुछ, किसी की ज़िंदगी है, किसी का लाइफ है, ठीक है, वो अपना लाइफ जी रहा है, बात खत्म है, आपको क्या इंटरेस्ट है उसके लाइफ से, हैं? माने अलग-अलग तरीके की चीज़ें चल रही है, तो बहुत सारी चीज़ें जो है आप समझ रहे हैं, कुछ ज़्यादा कहने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इतना ज़रूर कहेंगे आपसे कि वैसी चीज़ों से ज़रूर बचना चाहिए हमें, ठीक है। यदि हम उन चीज़ों को प्रमोट कर रहे हैं, आखिर प्रमोट कर कौन रहा है? हम कर रहे हैं, आप कर रहे हैं प्रमोट। यदि वो चीज़ बने और हम उसे देखें ही नहीं, ठीक है, कल ही वो चीज़ बंद हो जाएगा, नहीं देखेगा कोई उसको। क्या है उसके ज़िंदगी से हमें लगाव? कोई लगाव नहीं है। वो अपना मस्त ज़िंदगी जिए भाई, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। वो जो समस्या है वो उसकी अपनी समस्या है, समझे उस चीज़ को वो। हमें आपको क्या दिक्कत है इसे? कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, ठीक है। और भी बहुत सारे मैटर है, उस पर कार्य कीजिए, उस पर आगे राज्य को आगे लेके चलिए, देश को आगे लेके चलिए ना भाई, नेतृत्व कीजिए ना, बेहतर तरीके से लेके चलिए। सड़क है, अस्पताल है, बेरोजगारी है, महंगाई है, ये सब मुद्दा कहाँ है, हैं? ये सब मुद्दा कहाँ चला गया? इस मुद्दे पर भी बात करने की जरूरत है, ये सब मुद्दा नहीं मिल रहा आपको, है? chhotu arti, chhotu arti, क्या है chhotu arti? इसलिए आप लोगों से भी कहना है कि उन चीज़ों को प्रमोट करने से बचिए। हम लोग प्रमोट ही कर रहे हैं ना उन चीज़ों को। जैसे जैसे ही कुछ ऐसा टाइटल देखने को मिलता है, आप तुरंत क्लिक करते हैं, उस चीज़ को देखते हैं, और जिनका वीडियो नहीं चल रहा होता है उनका भी चल जाता है। तो जब चल जाता है तो उन्हें लगता है कि अरे ये तो अच्छा हो गया, चलो और करते हैं इस पर काम, और करते हैं इस पर काम। जैसे अभी आप देखते हैं कि जो अश्लील गाने जो बन जाते हैं, ठीक है, उसका पीछे रीजन क्या है, और अश्लीलता जो बढ़ते जा रहा है उसके पीछे का रीजन क्या है। अरे हम आप उस चीज को प्रमोट कर रहे हैं भाई, यदि आज हम उसको देखना बंद कर देंगे ना तो कल से वो बनना बंद हो जाएगा, ठीक है। हम दोषी उसे नहीं कह रहे हैं कि जो इन चीजों को गा रहा है, जो इन चीजों को लेकर आ रहा है, नहीं, वो दोषी नहीं है। दोषी हम हैं, दोषी आप हैं जो हम देखते हैं। यदि हम आज देखना बंद कर देंगे, कल से वो बनाना बंद कर देगा, क्योंकि उसे आमदनी नहीं होगी इन चीजों से, ठीक है। आज उलटकर एक चीज हम आपको, एक बहुत अच्छा उदाहरण हम आपको देते हैं। आप यूट्यूब उठाकर देखिए, और जो लोग यूट्यूब पर पढ़ा रहे हैं, जो लोग यूट्यूब पर पढ़ाई कर रहे हैं, मतलब बच्चों को पढ़ा रहे हैं, आज उनके चैनल की स्थिति आप जाकर देखिए एक बार। जितने भी शिक्षक हैं, चाहे वो बड़े से बड़े शिक्षक क्यों ना हो, ठीक है, बड़े से बड़े शिक्षक क्यों ना हो, हम बहुत बड़े बड़े शिक्षक की बात कर लेते हैं, जिनका एक दिन में, एक दिन में मिलियंस व्यू होता था, मिलियंस व्यू, आज उनके वीडियो पर पचास हजार व्यू नहीं जाता एक दिन में, ठीक है। क्यों? क्योंकि वो वैसी चीजों को नहीं दिखाते हैं, वो आपके लिए बेहतर लेकर आते हैं, आपके भविष्य के लिए बेहतर लेकर आते हैं, ठीक है। वो चीज तो आपको पचेगा नहीं। आपको पचेगा क्या? जो समाज में दुर्गंध फैला रहा है, जो समाज को गलत दिशा में लेके जा रहा है, वो चीजें आपको पसंद आएगा। और इसी से तो जो क्राइम बढ़ रहा है हमारे देश में, ये सब, ये सब का ना एकदम केंद्र वही है, ठीक है। इन चीजों को समझने की जरूरत है और हम सबों को समझने की जरूरत है। इसलिए आप लोगों से हम कहना चाह रहे हैं कि प्लीज और उन चीजों को बाइकआउट कीजिए भाई। हो गया, बहुत बहुत मैटर चला। किसी को इंसाफ दिलाना है, ठीक है, इंसाफ आप नहीं दिला सकते हैं, आपका काम है सिर्फ इतना कि उन चीजों को बस केवल माननीय उच्च न्यायालय तक पहुंचाना है। जैसे ही वो मैटर वहां गया, अब बात सिर्फ वहीं तक रहेगा, क्योंकि आप जज नहीं हैं और ना ही आप आ, मतलब उस केस के फैसला सुनाने वाले हैं। यदि जज होते तो बात मान लिया जाता है। अलग अलग तरीके से लोग अलग अलग मने घुस कर किस स्थिति में है, कौन सा कंडीशन में है, गए माइक हुर दिए, कुछ भी पूछ रहे हैं। अरे ये क्या चल रहा है, है? पत्रकार बनना आसान नहीं होता है भाई। पत्रकार एक स्तंभ है, स्तंभ। इस चीज को समझिए और अपनी गरिमा को आप खराब नहीं कीजिए, ठीक है। ये आपकी गरिमा है और आपका एक अस्तित्व होना चाहिए, उसको आप खुद खराब कर पा रहे हैं। मतलब जैसे आपका स्टेटस गिर रहा है ना, इससे स्टेटस को बचाइए। आप अपनी, आप अपनी प्रतिष्ठा को आप खुद खराब कर रहे हैं। आप अपने प्रतिष्ठा को बचाइए कम से कम, ठीक है। ये आपकी प्रतिष्ठा और आपका प्रतिष्ठा खराब हो रहा है, समझ में आ रहा है, मतलब कुछ लेवल ही नहीं समझ में आ रहा है, कुछ भी, कुछ भी चल रहा है और लोग को इंटरेस्ट आ रहा है इसमें, लोग इसे देख रहे हैं, भी व्यूज पर व्यूज, उन्हें ए एकदम होर लगी हुई है, जैसे लग रहा है कि क्या है उसमें, हमें तो मतलब तो समझ में नहीं आ रहा कि है क्या उसमें।
अब उसके पिताजी जो हैं, एक देहात के लोग हैं, गांव के लोग हैं, उन्हें क्या मालूम है कि मीडिया को कैसे फेस करना चाहिए। अब उसके उनके सामने मुंह पर माइक लगा के आप पूछ देते, भाई अब जो उनको समझ में आएगा, जो जिस परिवेश के लोग हैं वैसा ही तो जवाब देंगे ना। ऐसे आप उटपटांग सवाल पूछेगा कि उनको गुस्सा आएगा। अब गुस्सा आएगा तो गुस्सा वाली बात को आप एडिट, मतलब जो अच्छे बात बोलेंगे उसको एडिट करके हटा दीजिएगा, और जो गुस्सा वाली बात होगी उसको आप उसमें रखिएगा, कहिएगा कि देखिए इसने ऐसा कर दिया। लड़की से भी आप वैसे ही सवाल पूछ रहे हैं, ठीक है, कि उसके उसको मरे पाँच महीने नहीं हुई तो आप शादी कैसे कर लिया, आप तो कहे थे कि हम उसका विधवा बनकर रहेंगे। हाँ शादी की है, वो गलत तो नहीं कर दिया है, क्या गलत किया है, शादी तो ही किया है ना, मर्जी से शादी किया है, पूरे परिवार की मर्जी से शादी किया है। और वो जो लड़का है उस लड़के की मर्जी से उसकी शादी हुई है, उसके परिवार वालों की मर्जी से शादी हुई है, उस पूरे समाज की मर्जी से शादी हुई है, ठीक है। आपको क्यों मिर्ची लग रहा है, हैं? क्यों मिर्ची लग रहा है आपको? फालतू बातें करके आ जाते हैं, मतलब कुछ भी बेवकूफ़ वाली बातें। एक एक मीडिया वाला तो हद ही कर दिया भाई, हम एक वीडियो उसका देखे हैं, एक मीडिया तो हद ही कर दिया कि आप आ, मतलब सुहाग रात में जो है इसको क्या गिफ्ट दिए हैं, तो देख तो जाके देखता ना रे पगला, तो जाता देखता वहां पर कि वहां पर भी उसका इंटरव्यू लेना चाहिए था तुमको, है? ऐसा ही करता है, ऐसा ही करेगा तू। यदि तुम्हारा शादी हो तुमको ऐसे ही कोई इंटरव्यू लेने आ जाए कि अभी सुहाग रात के दिन में आप क्या इसको इंटर मतलब गिफ्ट दे रहे हैं, पूछेगा तो समझ में आ रहा है क्या होगा तुम्हारा, है? अपने रोजी रोटी के लिए किसी के प्रतिष्ठा को ऐसे मत बर्बाद कीजिए। सम, मतलब सबकी अपनी अपनी सम्मान है भाई, सबकी अपनी अपनी प्रतिष्ठा है, कुछ भी पूछ रहे हैं। ये फालतू की चीज़ों को बंद करके कुछ अच्छे मुद्दे पर लेके चलिए, बस देश को आगे बढ़ाने का काम कीजिए। ऐसा नहीं कि ऐसा ऐसा न्यूज़ बनाकर जो है बिहार के बेड़ा को गर्क कर रहे हैं आप। बिहार को आगे कहाँ ले जाएंगे, बिहार के बेड़ा को गर्क कर रहे हैं आप, ठीक है। जैसे ही नाम लोग सुनता है बिहारी, ले हो गया उसके मन में कि वहाँ तो ये चल रहा है, ये चल रहा है, ऐसे चल रहा है, वैसे चल रहा है, ठीक है। और हम कुछ चीज़ें और जोड़ना चाहेंगे इसमें कि जो हमारे बिहार या फिर जो मैटर बिहार में चल रहा है ना, ठीक है, लोग कहते हैं कि यहाँ है वहाँ है ऐसे है। अभी एक और मैटर था जो इसका था, क्या है, एक लड़की को पैंतीस छत्तीस टुकड़ों में जो एक लड़का काट कर और जंगल में अलग अलग जगह फेंक दिया था, ठीक है। और वो लड़की जो है उसके साथ ये लिविंग रिलेशनशिप, भाई हमको ये बूझने भी नहीं आता है, लिविंग रिलेशनशिप में रह रही थी। बाद में हमने सर्च किया कि लिविंग रिलेशनशिप क्या होता है, क्योंकि हम भाई देहात के आदमी हैं, गांव के आदमी हैं, हमको ये नहीं मालूम कि लिविंग रिलेशनशिप क्या होता है। तो पता चला कि शादी से पहले लड़का और लड़की अपनी मर्जी से जब एक जगह रहते हैं, ठीक है, तो उसको लिविंग रिलेशनशिप कहा जाता है। हाउ भाई, ये तो हमारा बूझने नहीं आ रहा था कि हाउ लिविंग रिलेशनशिप का है। पहली बार हमको समझ में आया कि लिविंग रिलेशनशिप का है। ये कौन सा है भाई, ये कौन सा मामला है, अरे कुछ लड़की है तो कुछ महिला का कुछ सम्मान है भाई, कुछ प्रतिष्ठा है। यदि इस चीज़ को नहीं समझ में आ रहा है तो कम से कम गार्जियन की बात को समझा कीजिए। वो ऐसे नहीं इतना बड़ा हो गया, गार्जियन यदि आपको कुछ समझा रहे हैं तो उसको समझिए, ठीक है। उसके गार्जियन भी मना किए थे उसको कि नहीं ऐसा नहीं करना है, यदि करना ही है तो उसके साथ शादी करो, फिर जो करना है वो करो, ठीक है। तो बिना शादी के एक एक साथ रह रहे हैं, क्या है ये ये कौन सा लिविंग रिलेशनशिप है? और माने आपका कुछ नहीं है ये ये जो समान समाज जो बना है, इसको बनाने वाले जो पहले लोगों ने बनाया है, कुछ सोच समझ कर ही ये कुछ रीति रिवाज को बनाया है। ये पुराने लोगों का रीति रिवाज खराब नहीं है, सब कुछ खराब नहीं है, ठीक है। ये जो रीति रिवाज बना है बिल्कुल सही बना हुआ है, समझ में आ रहा है, हैं? अभी लोग शादी तो कर लेते हैं, क्या हो गया, लव मैरिज कर लिए, दो साल हुआ नहीं बना, अब फिर लेके जाते हैं, हमको अब अलग होना है, हमरा एकरा साथे नहीं बन रहा है। ये क्या हो रहा है, हैं? बस मैटर है, इसको समझने की ज़रूरत है। बहुत सारी चीज़ें को तो हम, चूँकि हम लोग एजुकेशन से जुड़े लोग हैं, तो अब इस मैटर को तो हमें नहीं लेकर आना चाहिए था, लेकिन क्या करें, क्या करें भाई, जब हम लोग, मतलब ये जो शिक्षक कौम है ना, ये समाज का आईना होता है, ठीक है। और हम लोग को इस मैटर में नहीं पड़ना चाहिए था, लेकिन हम लोग की मजबूरी है कि हम लोग को इसमें आना पड़ता है, बोलना पड़ता है इस मैटर पर आकर, ठीक है। इसलिए आप सबों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इन चीज़ों को छोड़िए, अपने अपने काम पर फोकस कीजिए, छोड़िए उन चीज़ों को, देखिए नहीं है, बाइकआउट कीजिए फालतू चीज़ों को। जो हो रहा है होने दीजिए, उसका मैटर है, समझे वो, ठीक है। वो आज का एक मैटर नहीं है, वो कई सालों से चलते आ रहा है, बहुत पुराना साल, मतलब हर रोज ऐसा मैटर होता है। इसको क्या मतलब है कि ढोते रहे उसको, ढोते रहे उसको, और भी कोई काम नहीं है। इसलिए टीआरपी का खेल वगैरह बंद करके और कुछ बेहतर काम कीजिए, ठीक है। और आप देखने वालों से भी हम कह रहे हैं कि प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट हमारा है, नहीं चलेगा ऐसे में काम, मज़ा नहीं आ रहा है, ये फालतू चीज़ हो रही है, ध्यान दीजिए इस पर, ठीक है। मिलते हैं फिर आप लोगों से कल। थोड़ी सी आ, मेरे साथ भी ऐसी उलझन था मन में, और आप लोगों का बार बार मैसेज भी आ रहा था कि सर इस पर कुछ हो जाए, ठीक है, कुछ आप लोग ही इस चीज़ को लेकर बेहतर कर सकते हैं। तो यही है भाई, सीधा सीधा ओपिनियन है हमारा, हमारा ही नहीं किसी भी शिक्षक का ओपिनियन यदि जानिएगा तो सीधा सीधा यही होगा कि क्या मामला है, गलती किसमें है, कौन किसको मारा, ये सजा देना ना ही हमारा काम है, ना ही आपका काम है, ना ही उन मीडिया का काम है, किसी का काम नहीं है। ये मैटर माननीय उच्च न्यायालय में है, वो उनका काम है, वो अपना कर रहे हैं भली भांति, ठीक है। अब इसके जो पर्सनल मामला है कि अब जो ये शादी हुई तो हुई तो हुई, क्या दिक्कत है भाई, हुई तो हुई, इसमें कौन सा मामला है। और प्यार क्या होता है, आ, मतलब यदि एक लड़का, हम आपको एक सही बात बताते हैं कि यदि कोई लड़का की उम्र 16 साल 17 साल है, ठीक है, और यदि किसी लड़की से उसको प्यार होता है तो वो प्यार नहीं अट्रैक्शन है, सीधा समझ लीजिए, ये बायोलॉजिकल चीज़ें हैं, वो प्यार हो ही नहीं सकता, वो एक अट्रैक्शन है जो बायोलॉजिकल चीज़ें हैं। और इसको लोग यदि ये समझ बैठते हैं कि ये प्यार है तब तो गलत है, ठीक है, तब तो वो गलत है, बिल्कुल गलत है। आप गलत समझ रहे हैं कि वो प्यार है, प्यार है ही नहीं, वो तो एक अट्रैक्शन है जो बायोलॉजिकल चीज़ें हैं, जो बायोलॉजी में आपको पढ़ना है। बच्चे मतलब प्यार तब संभव हो पाएगा जब एक लड़का जो है ग्रेजुएट हो जाए, कम से कम ग्रेजुएट कंप्लीट, मतलब ग्रेजुएशन के बाद उन उसको सारी चीज़ें समझ में आती है, ठीक है, उसके बाद उसको सारी चीज़ें समझ में आती है। और एक लड़की को भी एक कम से कम ग्रेजुएट होना चाहिए, ठीक है, तब उसको सारी चीज़ें समझ में आती है, तब तो प्यार का बुखार ही खत्म हो जाता है। तब प्यार होता क्या है, तब तो समझ में नहीं आता, तब तो उसको अपनी ही समझ में आ रहा है कि अरे हमारा लाइफ क्या है। उससे पहले जो फालतू है ना ये दिस डैट वाले, इन्हीं लोगों को ये होता है, ठीक है। प्यार होता है आईएएस यूपीएससी वाले लोगों को, बस वो लोग ग्रेजुएशन कंप्लीट करते हैं ना तो एकदम परिपक्व रहते हैं। उसके बाद जब तैयारी करते हैं एक ही बार चलो हम दोनों मिलकर तैयारी करते हैं, बेहतर तरीके से आईएएस बनेंगे, फिर ये ये होता है ना फालतू चीज़। ये सब मैटर को खलास करके सीधे सीधे मुद्दे की बात करेंगे, बस फालतू चीज़ों को ख़त्म कीजिए, सीधा सीधा है, ठीक है। धन्यवाद, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद।